नमस्कार, Study Materials में आपका स्वागत है। तो आज देखते हैं क्या खुशखबरी कुछ निकल करके आया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप, 422 आयुष चिकित्सकों की होगी स्थानीय नियुक्ति। 422 आयुष चिकित्सकों की होगी अस्थायी नियुक्ति, निकला विज्ञापन। इसका विज्ञापन जो है क्या है आपका निकल चुका है। वैसे अभ्यर्थी जो इसका अर्हता रखते हैं, योग्यता रखते हैं, वो क्या है इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसको डिटेल से जानने से पहले अगर आप लोग मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हम लोग देखते हैं इसका मुख्य बातें जो यहाँ पे 2 से 24 मार्च तक भरे जाएंगे ऑनलाइन आवेदन। इस फॉर्म को आप कब से कब तक भर सकते हैं? तो 2 तारीख से 24 मार्च तक इसको भर सकते हैं इस फॉर्म को। अब है किस श्रेणी में चिकित्सकों की कितनी पद, यहाँ हम लोग क्या है जो किस श्रेणी में कितने पद है वह हम लोग विस्तार से देखेंगे। जैसे आपका फर्स्ट है आयुर्वेदिक चिकित्सक, इसमें आपका टोटल पद जब देखिएगा इसमें क्या है टोटल पद जो है आपका 207 है, टोटल पद 207 है आयुर्वेदिक चिकित्सक में। वहीं होम्योपैथी चिकित्सक जो है इसमें अगर टोटल पद का बात करें तो इसमें जो टोटल पद आपका है यहाँ पे देखिए 137 है आपका। वहीं यूनानी चिकित्सक का बात करें तो इसमें जो टोटल पद है आपका वह 78 है। तो इस प्रकार काफ़ी सुखद खबर है आयुष चिकित्सकों के जो योग्यता रखते हैं उसके लिए। और यहाँ कुछ और विस्तार से यहाँ दिए गए हैं मुख्य बातें यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं आप। हम लोगों ने तो ऑनलाइन की बातें तो हम लोगों ने जान लिया और यहाँ थोड़ा और विस्तार से इसको जान लें। ऑनलाइन तो 24 मार्च तक करना है, 25 मार्च तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। 25 मार्च तक लिंक परीक्षा शुल्क का भुगतान के लिए खुला क्या है रहेगा। 5 अप्रैल तक हार्ड कॉपी जमा किया जा सकता है और 5 अप्रैल तक आप हार्ड कॉपी जमा कर सकते हैं। बता दें कि राज्य गठन के बाद पहली बार पहली बार यह जो है आयुष चिकित्सकों की अस्थाई अस्थाई नियुक्ति हो रही है। इससे पहले वर्ष 2008-9 में अनुबंध पर नियुक्ति क्या है, हुई थी। और बाद में, बाद वर्ष 2010 के बाद कार्यरत आयुष चिकित्सकों का अवधि विस्तार नहीं किया गया था। हालांकि इसके बाद राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान में बड़े पैमाने पर अनुबंध में आयुष चिकित्सकों की नियुक्ति हुई थी। अब यहाँ देखते हैं हम लोग अनुबंध पर आधारित जो आयुष चिकित्सकों को क्या मिलने वाला है, क्या खुशखबरी है उसके लिए। तो राज्य में अनुबंध पर कार्यरत वैसे आयुष चिकित्सक जो नियमित रूप से पाँच वर्ष तक की सेवा दे चुके हैं, कितना सेवा दे चुके हैं, पाँच वर्ष तक, तो पाँच वर्ष तक सेवा दे चुके हैं, उन्हें नियुक्त नियुक्ति में प्राथमिकता दी जाएगी। उसको नियुक्ति में क्या है, प्राथमिकता मिलेगा। इसके तहत अनुबंध पर कार्यरत आयुष चिकित्सकों को नियुक्ति में प्रत्येक वर्ष दो अंक के हिसाब से अधिकतम क्या है, दस अंक का लाभ मिलेगा। तो यह हम लोगों ने देखा। फिर यहाँ पे इसका जो डिग्री का बात करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या किसमें डिग्री आपका लगेगा, पढ़ सकते हैं। ओके, thank you. अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।